तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने मोवाइल से Professional Looking, Resume और CV बना सकते हो तो आप इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहिए तो दोस्तो यहाँ पर अपने मोवाइल से Professional Looking, Resume और CV बनाने के लिए आपको एक app use करना है जिसका की नाम है resume builder तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने mobile में play store open कर लेना है play store पे जाके आपको search करना है resume builder तो आपको exactly यही search करना है उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे app मिल जाते हैं resume बनाने के लिए तो आपको यह app choose करना है जिसका की 10 से जादा million download है 4.7 rating है और math 7.6 MB का size है तो आपको exactly यह app install करना है वैसे मैं आपको इस app को download करने का link अपने इस video के description में दे दूँगा आप direct description के दिये हुए link पे click करके इस app तक बहुत सकते हो और इसे download कर सकते हो तो यहाँ पर आपको simply इस app को install कर लेना है install वाले button पर tap करके इस app को install करके आपको simply open कर लेना है तो जब आप इस app को पहली बार open करोगे तो कुछ इस type का देखने को मिलेगा यहां पर आपको create वाले option पर tap करना है जो कि आपको bottom left corner में मिलता है और इस app को use करने में जो भी आपसे permission मांगा जाए आपको allow कर देना है तभी आप इस app को आगे use कर पाओगे तो यहां पर आप देख सकते हो अलग-अलग section देखने को मिलता है इसमें कि आपका personal detail, education, experience, skill, objective, reference यह सब कुछ आजाता है project भी आजाता है और more section का भी आजाता है option तो यहां पर आपको one by one सारी detail को add करना है और आपको automatically सारा detail अलग-अलग format में update हो जाएगा आप किसी भी format में उसे download कर पाओगे तो यहां पर one by one मैं सारा detail add कर लेता हूँ अपने resume में तो यहां पर सबसे पहले personal detail तो personal detail में भी आपको यहां पर नाम add करना होता है उसके बाद यहां पर आपको address add करना है उसके बाद आपको अपना email address add करना है है Phone-Number add करना है और यहां पर आप अपना फोटो भी लगा सकते हो वे फिद्रीश में में तो यहां पर मैं सब कुछ एड लेता हूं अ कि उसके बाद इहाँ पर मुझे अपना फोटो भी आड़ करने के लिए मिलता है तो यहाँ पर मैं इस पर टैप करके फोटो भी आड़ कर लेता हूँ वैसे यह ओप्शनल है क्रैमरा को परमिशन मांगा जा रहा है तो मुझे लॉग कर देना है उसके बाद यहाँ पर मैं फाइल मेनेजर से फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ इंटर्नल स्टोरेज तो मैं यहाँ पर यह फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर ओके पर टैप करना है आपको उसके बाद मैं यहाँ पर पोशन सेलेक्ट कर लेता हूँ जो मैं अपने रिजूमे में रखना चाहता हूँ उसके बाद यहाँ पर मुझे tick पर select कर लेना है और यहाँ पर मैं a photo upload होगे आप मुझे यहाँ पर save पर tap करना है तो यहाँ पर personal detail वाला section fill हो चुका है अब मुझे यहाँ पर education वाले section में fill करना है education वाले section में पहुचने को बाद यहाँ पर आप देख सकते हो और देख सकते हो कि exactly आपको क्या-क्या डिटेल एड करना है जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है टाइप और डिग्री स्लैस फिल्ट अफ स्टडी उसके बाद आपके कॉलेज यह फिस्कूल का नाम लोकेशन उसके बाद आपका सीजी पीए और आपका फिल्ट अफ स्टडी यह यह सब आप अड कर सकते हो इसके साथ ही साथ यहां पर आपको कुछ रहां बीविल जाता है है यहां पर मैं एत्वीं में जाकर करके एड पर करके और लेता हूं अपना सार सांग अब इअ झानि साथ डिटेल एड करने के बाद यहाँ है लुथ अधर मिठेप करना है कि कि यहाँ पर मैंने परस्टनल डीटेलों को चिकेशन एड़ अब मुझे यहाँ पर आपको सबसे पहले कमपनी नाम लिखना है जॉब टाइटल start date और फिर in date भी आप डाल सकते हो कि कब से कब तक आपने काम किया था उसके बाद यहाँ पर आपको details आड़ करना है कि आपने क्या-क्या काम किया experience के तौर पर उसके बाद यहाँ पर आपको save पर tap करना है वैसे आप details में लिख सकते हो यहाँ पर मैंने एक ही sentence लिखा detail में आप describe way में लिख सकते हो तो यहाँ पर मैंने एक experience to add कर दिया आप multiple experience add कर सकते हो बार-बार experience पर जाओगे यहाँ पर आपको add option मिलेगा तो आप add पर tap राजके बहुत सारे experience add कर सकते हो उसके बाद यहाँ पर मैं skill भी add कर देता हूँ skill का आप example यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि example में दिया हुआ sales, team building, problem solving, decision making तो मैं similar इसी type का add कर देता हूँ यहाँ पर आपको add पर tap करना है और यहाँ पर आपको rating भी देना है means एक से पांच तक में मैं दूसरा skill add करता हूँ यहाँ पर add पर जाके तो यहाँ पर मैंने तीन skill add कर दिया उसके बाद यहाँ पर आपको objective पर tap करना है और अपना objective add करना है तो मैंने कुछ भी add कर दिया अपने हिसाब से आप objective add करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको reference पर tap करके अपना reference भी add करना हुआ तो कर सकते हो यहाँ पर आप example में देख सकते हो किस type का reference होता है हमिएसाब किसी के through आप किसी company में apply कर रहे हो तो यहाँ पर आप reference add कर सकते हो तो यहाँ पर मैं reference रहने देता हूँ यहाँ पर आप अपना project add कर सकते हो कुछ भी और यहां पर आप डिस्क्राइब वे में अपने प्रोजेक्ट के बाए में लिख सकते हो यहां पर मैं टुटोरियल के लिए बना रहा तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा क्योंकि यह वीडियो लंबा हो जाएगा तो इन शॉट मैंने सारी डिटेल एड़ कर दिए सारी डिटेल एड़ करने के बाद बॉटम में आपको व्यू सीवी का ओप्शन दिखेगा तो आपको उस पर टैप करना है देख सकते हो यहाँ पर अलग-अलग आपको फॉर्मेट दिख जाता है कि किस टाइप का आप रखना चाहते हो तो मुझे यह अच्छा लग रहा है यह वाला तो मैं इसके साथ कंटिन्यू करूंगा तो आप अपने हिसाब से कोई भी टैंपलेट चूज़ कर सकते हो यहां पर आपdo देख सकते हो 42 हैं आपके पास तो मैं यह चूज़ कर लेता हूँ देख सकते हो मेरा यह यहां पर रिजियू में इसी टैंपलेट में आ गया है तो अब आप यहांसे year download कर सकते हो यहीं then तब ड़नोड कर सकते हो यहां पर भी आफको download option मिलता है तो मैं यह पर simply tap करके download कर लेता हूं और तो download करने से पहले यहां पर आपको color भी चेंज करने का option मिलता है प्रुप ही भाएने देता हूं तो यहां मैंने बहुत कम डीटेल एड़ किया इसलिए थोड़ा चोटा बना है आप डिस्क्राइब वे में एड़ करोगी डीटेल तो आपका रिज्यू में बहुत बढ़िया निकल के आ जाएगा यहां से आप फिर तरी डॉट पर टैप करके इसे सेर कर सकते हो जीमेल पर वाटसब प कर सकते हो इसके अलावा आप अब दुबारा से क्रियेट पर यहां पर जाते हो इसे क्रियेट पर टैप करते हो तो यहां पर आपको आपका बना हुआ रिज्यूमे मिल जाता है यहां पर आप दुबारा से एडिट पर टैप करके सेम रिज्यूमे को एडिट भी कर सकते हो और सेम साई details को add कर सकते हो means आपका और भी ज्यादा experience हो गया दो साल बात तो आप सेम resume को फिर से edit करके उसमें और भी experience add कर सकते हो और यहां पर आप फिर से view resume पे view cb पे tap करके आपको फिर से अलग-अलग format में resume को निकालने का option मिल जाता है तो दोस्तो यह app बहुत useful लगा मुझे resume बनाने के लिए आप इसे try कर सकते हैं अपना खुद का professional looking resume बनाने के लिए तो दोस्तो आसा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कैसे आपको mobile resume बनाना है और अगर यह video आपके लिए useful हाथ इस video को like करना ना भूले और इसी type के छोटे छोटे useful वीडियो आगे भी देखने के लिए आप हमारे इस channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूले इसके अलावा आगा आपके मन में कोई doubt है तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं फिलाल इस channel से joy हैं अभी के लिए bye bye